हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dineshwar Maharaj आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसे आप सभी को पता है कि तंत्र मंत्र jadu tona ये सब आज की तारीख में कोरोना से बढ़ के है, क्योंकि इस विभाग में लोगों के अंदर से तोड़ा जाता है, है ना। जब भी कोई तंत्र क्रियाएं करता है, आपके ऊपर शमशान डाले या मरघट डाले या किसी भी प्रकार का तंत्र आपके ऊपर करता है, तो आपको बर्बाद करने के लिए। और इस शैतानी हरकतों की बातें ना कानून मानता है, ना पुलिस मानता है, ना अधिकारी मानता है। यहां तक उसे पता होता है कि ये होता है और सक्सेस भी होता है, इसमें किसी की प्राण भी लिया जा सकता है। लेकिन ऐसी बातें जो है कि मानने पे मजबूर है कि माने तो कैसे माने, है ना। मैंने अभी फिलहाल इन छह सात दिनों में मैंने देखा है, बड़े से बड़े लोग, बड़े से बड़े अधिकारी इन चक्करों में बहुत फंसे पड़े हुए हैं। मेरे पास आते भी हैं, एक तरफ बोलते हैं कि भैया हम तो मानते नहीं हैं, और एक तरफ कहते हैं कि किसी ने कहा है कि हम किसी से काम कराएं। तो गूगल पे जब मैंने सर्च किया तो आपकी जो है कि बात करने का तरीका और आपका स्टाइल जो है अच्छा लगता है, इसीलिए हम आपके पास आए। पर भैया मेरे, जो चीज है उसे हम झुटला नहीं सकते। जिंदगी उजाड़ने के लिए तंत्र ही काम में आती है। आपने देखा होगा कि काफी ऐसे लोग होते हैं कि जो बहुत अच्छे होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, एजुकेटेड होते हैं और नौकरी चाकरी भी करते हैं। अचानक वो नौकरी छोड़ देते हैं, पागल की हरकतें करने लगते हैं, पागल बन जाते हैं। नहाएंगे धोएंगे या नहीं नहाएंगे, पागलों जैसा घूमते हैं, अपने अंदर बड़बड़ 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 करते हैं। तो ये तंत्रों का ही एक कार्य है। तंत्र हर एक प्रकार के होते हैं, पागल बनाने वाले होते हैं, बड़बड़ाने वाले होते हैं। इंसान को पागल बनाना है तो पागल बनाने के भी तंत्र लगते हैं, और उस तंत्र में आशु महारानी खास तौर पे चलती है। उसके साथ में कई प्रकार की विद्याएं, कई प्रकार के शक्तियों को जोड़ दिया जाता है ताकि वो इंसान अपने आप में ना रहे। ऐसे केसेस मैंने देखे।
और क्या बताऊं मैं आप सभी को, इसको आप लोग दिल से लगाएं। तंत्र मंत्र यंत्र ये सारे कार्य करते हैं जो एक तुम्हारा रिवॉल्वर नहीं करता, तोप नहीं करता। आप सोचते क्या है कि गोली से मार देगा तो केस हो जाएगा, लेकिन अगर भूत प्रेत डाइन डाकनियों से तुम्हें मार दिया तो क्या करोगे आप? इसका कोई सॉल्यूशन है? कुछ भी नहीं है। मैं काशी में हूं, काशी में बैठा हूं और इस दरमियान में आप सभी से मैं बात कर रहा हूं और वीडियो भी दे रहा हूं। देखो, तंत्र को अनुभव कैसे करोगे ये आपको जानना पड़ेगा। तंत्र को अनुभव कैसे करोगे? मान लिया जाए तंत्र आपके पास जब लगाते हैं या क्रियाएं करते हैं, जब तंत्र आपके बॉडी को छू लेता है, आपके अंदर प्रवेश कर जाता है, तो अचानक शरीर गर्म होना स्टार्ट होता है, पसीने आने चालू होते हैं और आपके छाती में कंपन आ जाता है, पूरे शरीर में कंपन आ जाता है, सर वाइब्रेट करता है, सर वाइब्रेट करता है, दिमाग काम नहीं करते हैं, चिड़चिड़ापन हो जाता है। ये तंत्र लगने के बाद ये हरकतें आपके साथ में होता है। कभी पैर में दर्द चालू हो जाता है, कभी घुटनों में दर्द चालू हो जाता है। अब इसका दवा भी कराएंगे तो ठीक तो होता नहीं है दवा से, जब तक असर रहेगा, जब तक थोड़ा सा नॉर्मल रहेगा, जैसे दवा का असर खत्म हुआ वो फिर बढ़ते जाएगा। कोई कोई तंत्र ऐसे होते हैं कि पैर सुजाना भी चालू करते हैं। इसी प्रकार से अगर आप डॉक्टरों का सहारा लेंगे तो मेरे हिसाब से तो नहीं बच पाएंगे और ना ही ठीक हो पाएंगे। जब ऐसी हरकतें हो आपके अंदर तो आप सदैव एक बात याद रखना, किसी ना किसी छोटे मोटे आंतरिक tantrik के पास चले जाएं, रिक्वेस्ट करें उससे और वो आपको देख लेगा तो शायद आप ठीक हो जाएंगे। वही तंत्र अगर आपके शरीर में पुराना हो जाएगा तब तो भैया घात कर देगा, आप सोच भी नहीं सकते हैं। ठीक है, बस इतना ही कहना चाहूंगा आप सभी से, तंत्र मंत्र यंत्रों पे भरोसा करें। साइंस बोलता नहीं है। आज साइंस विज्ञान वही ढूंढता है जो हमारे शास्त्रों में पहले से उल्लेख है। ठीक है, हम किसी को गलत नहीं कहना चाहेंगे। साइंस अपने जगह पे ठीक है और धार्मिक चीजें अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन कुछ जगह पे साइंस वाले ये गड़बड़ कर देते कि इसे ये नहीं मानते वो नहीं मानते। खुद के अंदर घुसा रहेगा तब समझ में आता है, क्योंकि साइंस से काफी लोग मेरे पास आ चुके हैं। पहले तो बोलते हैं हम मानते ही नहीं है, फिर बाद में सलाह किसी से लेते हैं, फिर बाद में मेरे तक आते हैं, वो ठीक भी हो जाते हैं, तो फिर बोलते हैं ये क्या था, हम तो मानते नहीं। मैं बोला कि भैया मानते नहीं हो ये बात अलग है, लेकिन एक बार ये सोच लेना कि तुम्हारी जो शरीर पांच तत्व से चलती है, खाना खाते हो, लिमिट एक टाइम लिमिट का होता है, उस टाइम में तुम्हारे खाने को पचा देना, फिर उसे बाहर निकाल देना। क्या उसके अंदर बैटरी लगाए हो या पावर लगाए हो, कुछ चार्ज करते हो? जो माँ का गर्भ में बच्चा पलता है, क्या वो साइंस पालता है? बहुत ऐसे उदाहरण हैं जो मैं बता नहीं सकता, लेकिन मेरे पास जो आता है उसे मानना ही पड़ता है। ये मैंने देखा है और माने भी हैं और मानते भी हैं। बस इतना ही कहना चाहूंगा आप सभी को, सत्यता को स्वीकार करें, भक्ति भाव में मन लगाएं, दिल लगाएं, पूरा भाव लगाएं, जिससे आपका उद्धार हो सके और आपके आने वाली सात पीढ़ियों का भी उद्धार हो सके। ऐसी भक्ति करें, ठीक है। भक्ति में भगवान आपसे कुछ मांगता नहीं है। अगर आप देना ही चाहते हैं तो आपका भाव दे सकते हैं, उससे प्रसन्न रहेंगे, ठीक है ना। चलिए, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय माता दी, जय भैरव, जय महाकाल, जय महाकाली, जय गुरुदेव।